Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों यूपीटेट अंतिम रिवीजन क्लासेस में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। और, और दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है 28 को आपका एग्जाम है, आपको सभी सब्जेक्ट के रिवीजन की बहुत ही सटीक क्लासेस दी जा रही हैं। इसमें आपका आज का टॉपिक है हमारा हिंदी, और हिंदी में आपको हैंड रिटन नोट्स के माध्यम से जो भी सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी को एक बार फिर से रिवाइज करने वाले हैं। आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और साथ ही साथ जो अभी तक हमारी तीन रिवीजन क्लासेज आ चुकी हैं, प्रैक्टिस सेट मॉडल पेपर आ चुके हैं, उनके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, उनको जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। पहला टॉपिक हमारा है वर्ण। वर्णमाला टॉपिक है, यहाँ से हम लोग शुरुआत करेंगे। और वर्ण क्या होता है, तो दोस्तों वर्ण किसको कहते हैं? ध्वनि, अक्षर या स्वतंत्र, जो आपका सबसे छोटी इकाई होती है, संकेत जिसको कहते हैं, वो आपकी क्या कहलाती है? वर्ण कहलाती है। इसको अक्षर भी कहते हैं, इसको ध्वनि भी कहते हैं। वर्ण की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? इसे ध्वनि कहा जाता है दोस्तों, जिसका अक्षर ना हो, यानी कि जिसे हम तोड़ ना सकें, जिसको हम खंडित ना कर सकें, जिसको हम कभी समाप्त ना कर सकें, उसे हम अक्षर कहते हैं। अक्षर को ही वर्ण कहते हैं, वर्ण को ही ध्वनि कहते हैं और संकेत कहते हैं। ये आपने पहली लाइन में पढ़ा है। तो वर्णों की कुल संख्या कितनी होती है? तो जब वर्णमाला की बात करते हैं तो कुल वर्णमाला में वर्णों की संख्या जो होती है उनकी टोटल गिनती आपको बता दें तो ये बावन होती है। याद कर लीजिए दोस्तों, कितनी होती है? बावन होती है। ये आप लोगों को याद रखना है दोस्तों। और साथ ही साथ अब बढ़ेंगे हम लोग आगे और यहाँ पर आपको बताएंगे कि स्वर, स्वर बना है सुर से। स्वर क्या होता है? स्वर व्यंजन, दो चीजें आपने पढ़ी होंगी वर्णमाला में। स्वर जो होते हैं वो क्या होते हैं? सुर से बने हैं। स्वरों की संख्या ग्यारह होती है। मुख्य रूप से जब हम लोग बात करते हैं तो स्वरों की संख्या जो होती है कितनी होती है? ग्यारह होती है। और इसमें आपके स्वर जो आ जाते हैं कौन कौन से आ जाते हैं देख लीजिएगा जल्दी से। तो यहाँ पर आपके स्वर हैं आ, आ, इ, ई, उ, उ, ऋ, ए, ऐ, ओ, ओ, अंग, आहा, ये आपके आ जाते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह यहाँ तक के आपके स्वर हो गए। इसका दो आपके आयोग वह होते हैं। इसमें अंग आपका अनुस्वार होता है, आहा आपका विसर्ग होती हैं। ये दोनों चीजों को आप लोगों को याद रखना। अब यहाँ पर देख लीजिएगा, एक पहले मूल स्वर, फिर दीर्घ स्वर, फिर मूल स्वर या लघु भी कह देते हैं, मूल भी कह देते हैं, फिर दीर्घ, फिर मूल, फिर दीर्घ, और ये आपके संयुक्त स्वर होते हैं। चार आपके संयुक्त स्वर। यहाँ पर देख लीजिएगा, मूल स्वर चार हो गए आपके, इसके बाद दीर्घ स्वर आपके तीन हो गए यहाँ पर, और संयुक्त स्वर आपके चार हो गए। आयोग वाह की संख्या दो होती है। आयोग वाह में क्या क्या अंग और आहा ये दोनों आ जाते हैं, याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं आगे। तो इसमें आपको दिया गया जीवा के आधार पर, उच्चारण के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं। जीव के उच्चारण के आधार पर जब हम लोग बात करते हैं तो दोस्तों स्वरों की संख्या तीन होती, तीन प्रकार के होते हैं, अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। जो जीव के आगे के भाग से बोले जाते हैं उन्हें अग्र स्वर कहते हैं, जो बीच के भाग से बोले जाते हैं उन्हें मध्य स्वर कहते हैं, और जो पीछे के भाग से बोले जाते हैं उन्हें पश्च स्वर कहते हैं। तो इसमें अग्र स्वर में आपकी इ, ई, रिर, ए, ए, ये आ जाते हैं, पांच स्वर आ जाते हैं। मध्य स्वर में आ आ जाता है, बोल कर देखेंगे तो खुद आपको क्लियर हो जाएगा। पश्चिम में आ, उ, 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 ओ, ओ, ये आपके पश्च स्वर आ जाते हैं, पांच इसमें आ जाएंगे। फिर से आप खुद बोल कर देखेंगे तो आपको अच्छे से चीज़ें क्लियर होती रहेंगी, बस साथ में पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए। आगे बढ़ते हैं तो मुख विवर के आधार पर स्वर, तो मुख विवर के आधार पर स्वर जो होते हैं चार प्रकार के होते हैं। विव्रत यानी कि ओपन, खुला हुआ, विव्रत स्वर में आपका आ आ जाता है। संव्रत यानी कि बंद, बिल्कुल बंद, तो ई, ई, उ, उ, ये आपके संव्रत होते हैं। आ जो आपका, ये आपका विव्रत होता है। अब आपका अर्ध संव्रत यानी कि आधा बंद, ए, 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 ए और ओ, ये आपके अर्ध संव्रत आ जाते हैं। और अर्ध विव्रत यानी कि आधा खुला हुआ, इसमें आ, ए, ओ और ऋ ये आ जाते हैं। तो आप लोग खुद बोलकर देखते रहेंगे तो आसानी रहेगी। याद रखिएगा, विव्रत का मतलब होता है खुला हुआ, संव्रत का मतलब होता है बंद। उसी के आधार पर आप लोग इनकी संख्या को, इनको पहचान सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आपके स्वर कंप्लीट हो गए, अब हम लोग पहुंच चुके हैं व्यंजन की ओर। तो व्यंजन क्या होता है? जो स्वर की सहायता से बोले जाने वाले वर्ण होते हैं, जिनमें हमें स्वरों की मदद जरूर चाहिए होती है, उनको क्या कहते हैं? व्यंजन वर्ण कहते हैं। इनको हम हल भी कहते हैं क्योंकि ये हल प्रत्याहार के अंतर्गत आ जाते हैं। वो अच में आते हैं, ये आपके हल प्रत्याहार के अंतर्गत आ जाते हैं, इसलिए इनको क्या कहते हैं? हल कहते हैं। स्वर को अच भी कहते हैं। इसमें आपका व्यंजन, स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? पच्चीस होती है। हमने आपको बताया था प्रत्येक वर्ग के पांचों वर्ण जो होते हैं, और कितने वर्ग होते हैं? पांच वर्ग होते हैं, यानी कि टोटल मिलाकर के संख्या हो जाती है पच्चीस। ये आपके किस में आ जाते हैं? ये आपके स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। का वर्ग से स्टार्ट होते हैं, का वर्ण से स्टार्ट होते हैं और अंत में माँ तक जाते हैं। तो ये आपके किस में आ गए? ये आपके आ जाते हैं स्पर्श व्यंजन में। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे का वर्ग में आपका पहला जो होता है वो किसी भी वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा, ये आपका अल्प प्राण होता है। दूसरा वर्ण और चौथा वर्ण ये आपका महाप्राण होता है। अल्प प्राण महाप्राण भी अभी आपको आगे परिभाषा बता रहे हैं। यहाँ पर आपको समझ लेना है कि क्या अघोष है क्या सघोष है। तो यहाँ पर देखिए पहला और दूसरे की बात की जाएगी तो ये अघोष होते हैं। तीसरा, चौथा, पांचवा ये आपके कैसे होते हैं? ये आपके सघोष होते हैं। और साथ ही साथ ये आपके जो पंचम वर्ण होता है वो नासिक के होता है, उसकी ध्वनि नासिक की होती है या अनुनासिक कहा जाता है। तो दोस्तों ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। यहां से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बन सकता है। अल्प प्राण महाप्राण से, अघोष और सघोष से। हमेशा याद रखिएगा प्रत्येक वर्ग का पहला दूसरा जो वर्ण होगा प्रत्येक वर्ग का वो अघोष होगा और तीसरा चौथा पांचवा सघोष होंगे। प्रत्येक वर्ग का पहला तीसरा पांचवा वर्ण अल्प प्राण होता है, दूसरा चौथा महाप्राण होता है। अब चलिए आगे इसके बारे में बात करते हैं हम लोग। जब जिन वर्णों को नाक और मुख दोनों के द्वारा बोला जाता है वो नासिक व्यंजन कहलाते हैं। जिन वर्णों को बोलने में नाक की सहायता लगती है, नाक को भी इंक्लूड किया जाता है, नासिका को, वो आपके नासिक व्यंजन कहलाते हैं। प्राणत्व के आधार पर देखिए, ऊपर अभी हमने आपको बताया तो ये दो प्रकार के होते हैं, एक अल्प प्राण एक महाप्राण। अल्प प्राण में जब हमें कम वायु निकलती, जब हम आसानी से किसी शब्द को बिना किसी प्रेशर के बोल देते हैं वो आपका अल्प प्राण, और जब हमें ज़्यादा प्रेशर देना पड़ता है तो वो आपका महाप्राण कहलाता। प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा अल्प प्राण है, दूसरा और चौथा ये आपका महाप्राण के अंतर्गत आ जाते हैं प्राणत्व के आधार पर। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो इसमें आपके आ जाते हैं घोषत्व के आधार पर। घोषत्व में क्या आ जाते हैं आपके, ये भी दो प्रकार के हैं, अघोष और सघोष, या इसको घोष भी कह देते हैं। तो अघोष जिनका उच्चारण करने में हमारी स्वर तंत्रियां काम करती हैं, यानी कि स्वर तंत्रियां काम करें, वो आपका घोष में आ गया। बिना स्वर तंत्रियों के वर्णों का उच्चारण सघोष कहलाता है। ये आपकी परिभाषा हो गई और यहाँ पर आपको समझना है, परिभाषा से यहाँ आपको कोई मतलब नहीं है, सीधे सीधे आपको समझना है। अघोष में आपका पहला और दूसरा वर्ण आ गया प्रत्येक वर्ग का, सघोष में तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण आ गया। इसमें एक एक का गैप था, इसमें सीधे सीधे है। दोनों चीजों को समझ लेंगे तो एक अंक कम से कम पक्का हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊष्म व्यंजन या संघर्षी या ऊष्म संघर्षी व्यंजन कौन से होते हैं, जिनका उच्चारण करने में शरीर में गर्माहट या ऊष्मा महसूस होती, ऊष्मा का निकास महसूस होता है, ऐसे वर्णों को ऊष्म व्यंजन कहते हैं हम लोग। चार इनकी संख्या होती है, शा शा सा हा, ये आपके चार ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं। अब पहुंचते हैं हम लोग अंतस्थ व्यंजन की ओर। तो दोस्तों अंतस्थ व्यंजन में आपका या रा ला वा, ये चार आपके क्या होते हैं, अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आ जाते हैं और ये आपके ऊष्म व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन की क्या अगर विशेषताओं की बात की जाए तो इनमें वर्णों को अर्ध स्वर के रूप में जाना जाता है, यानी कि इनमें स्वर की कोई ना कोई विशेषता जरूर देखने को मिलती है किसी ना किसी वर्ण में, अंतस्थ व्यंजन में। तो ये आपके अलग से चार हैं, या रा ला वा, याद कर लीजिएगा। इसके बाद पहुंचते हैं संयुक्त व्यंजन की ओर। तो संयुक्त व्यंजन मुख्य रूप से तीन होते हैं। स्रा को भी कहीं कहीं संयुक्त में, कहीं कहीं मिश्र व्यंजन में रखा जाता है। ये भी दो वर्णों से मिलकर बनते हैं। दो व्यंजन वर्णों से मिलकर बनने वाले व्यंजनों को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। तो छा जो है हमारा छत्र वाला, क्षत्रिय वाला छा जो है, ये आपका बनता है का और शा से मिलकर के। देख लीजिएगा, यहां से भी एक अंक आपका संस्कृत या हिंदी में जरूर पूछ दिया जाएगा। त्रा हमारा ता और रा से मिलकर के बनता है। आगे वाले वर्ण में हलंत लगेगा, ये भी याद रखिएगा। ज्ञा जा और वा से मिलकर बनता है, स्रा शा और रा से मिलकर बनता है। तो ये हमारे हो गए अलग अलग वर्ण जो कि आपके संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत आ जाते हैं। ये किससे मिलकर के बनते हैं ये आप लोगों को देख लीजिए। एक अंक आपका हंड्रेड परसेंट यहां से भी पूछा जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हिंदी शब्दकोश में छा किसके बाद आता है? तो दोस्तों शब्दकोश की डिक्शनरी की बात करेंगे तो हमने आपको उसमें पहले भी बताया है कि उसमें आपको व्यंजन वर्णों को तोड़ करके, यानी कि जैसे हम लोग इंग्लिश में एक एक लेटर को, स्पेलिंग के एक एक लेटर को एक एक जगह पर रखते हैं कि किस आधार पर कहाँ आएगी, उसी आधार पर का के बाद का और शाह से मिलकर बना है, तो ये आपका छा का स्थान भी यहीं पर आता है, ना कि सबसे नीचे आता है जैसे हम लोग वर्णमाला में पढ़ते हैं। दंत्योष्ठ व्यंजन कौन से होते हैं? दंत्योष्ठ में मुख्य रूप से आपका आ जाता पा, तो आपका ओष्ठ में आ जाता मुख्य रूप से फा, ये सब इसी में, लेकिन वा जो आपका मुख्य रूप से होता है दंतोष्ठ व्यंजन के अंतर्गत आ जाता। फा को भी कहीं कहीं अगर आपको अलग से दिया रहेगा तो याद रखना दंतोष्ठ व्यंजन में ही लिख देते हैं। उत्क्षिप्त व्यंजन कौन से होते हैं? डा और ढा, ये आपके उत्क्षिप्त व्यंजन के अंतर्गत होते हैं। अर्ध स्वर देखिए हमने आपको बताया था, या और वा जो होते हैं आपके अर्ध स्वर के रूप में जाने जाते हैं, तो अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आते हैं, याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं छंद की ओर। तो छंद संस्कृत के छंद छद धातु से मिलकर बने हैं। शाब्दिक अर्थ इनका खुश रहना होता है। सब छंद का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में देखने को मिला है। सिर्फ इनमें संख्या पढ़ लीजिए, ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है। मुख्य रूप से छंद आपके इसमें रस छंद अलंकार से क्वेश्चन नहीं आ, बहुत कम ही पूछे जाते हैं, एक एक क्वेश्चन आता है मुश्किल से। और यहाँ पर आपको दिया गया दोहा छंद, इसमें मात्राओं की संख्या जो होती है पहले तीसरे वर्ण में तेरह होती है, दूसरे चौथे में ग्यारह होती है। सोरठा दोहा का उल्टा होता है, क्या होता है? उल्टा होता है। इसमें क्या होता है? पहले तीसरे में ग्यारह होती है, दूसरे चौथे में तेरह मात्राएं होती हैं। रोला में प्रत्येक आपके जो पंक्ति होती है प्रत्येक उसमें आपकी चौबीस मात्राएं होती हैं, प्रत्येक चरण में आपकी पद में चौबीस मात्राएं होती हैं। चौपाई में सोलह मात्राएं होती हैं, ताटक में आपकी तीस मात्राएं, सरसी में सत्ताईस, अहिर में ग्यारह मात्राएं होती हैं। वरवा याद कर लीजिएगा, इसके पहले तीसरे में बारह मात्राएं होती हैं और सम यानी कि दूसरे चौथे पद में आपकी सात मात्राएं होती हैं। वरवय में बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो चीज़ बता रहे हैं उसको जरूर याद करते रहिएगा, भूलिएगा मत। उल्लाला में आपके पहले तीसरे चरण में पंद्रह पंद्रह मात्राएं होती हैं और दूसरे चौथे में आपकी तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। ये क्वेश्चन बन सकता है कि कुंडलिया किससे मिलकर बनता है, तो ये दोहा और रोला इन दोनों को जब हम आपस में जोड़ देते हैं तो हमारा कुंडलिया छंद बन जाता है। छप्पय जो होता है वो उल्लाला और रोला से मिलकर बनता है, यानी कि रोला दोनों में अगर छप्पय की बात आ जाएगी तो उल्लाला उसमें जोड़ देंगे, अगर कुंडलिया की बात आ जाएगी तो दोहा उसमें जोड़ दिया जाएगा और हमारे छंद दो दो छंदों से मिलकर के बनते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो यहाँ पर आपको तरीका भी बता दिया कि किस आधार पर हम इनको गिनते हैं। अगर मात्रा आपकी बड़ी है तो उसे गुरु के रूप में जानते हैं, गुरु का साइन ये होता है और ये दो मात्राओं को कहते हैं, दो मात्राएं गिनी जाती हैं। ये आपका लघु का साइन होता है, एक मात्रा इसको गिनते हैं। ये देखिए रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सुन, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जहाँ छोटी मात्रा वहाँ एक और जहाँ बड़ी मात्रा है वहाँ इसका यश टाइप का बना है, गुरु का साइन बना है, इसका मतलब होता है दो।
तो इन सबको अगर कॉमा से पहले गिनेंगे तो आप लोग देख सकते हैं कितनी मात्रा में, दो और एक तीन, दो पाँच, दो सात, दो नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। हमने आपको बताया था पहले और तीसरे में तेरह तेरह मात्राएं किसमें होती हैं, दोहा छंद में। दूसरे और चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, ये भी आप लोग देख सकते हैं। छंद के तीन भेद होते हैं, वर्णिक होता है, एक मात्रिक होता है, एक मुक्तक छंद होता है। छंद चरणों में क्या होता है, यति या चरणों में विभक्त किया जाता है। इसके बाद दोहा जो है ये अर्ध सममात्रिक छंद के रूप में जाना जाता है, किसमें, अर्ध सममात्रिक छंद में। इसके बाद पहुंचते हैं कारक में। तो दोस्तों कारक जो होते हैं क्या होते हैं, हम जब कोई भी वाक्य बनाते हैं तो उसमें जो वाक्य को जोड़ने के लिए, जिस कह सकते हैं हम लोग कर्ता कर्म को आपस में मिलाने के लिए जिन चीज़ों का प्रयोग करते हैं वो आपके कारक कहलाते हैं। कारक के बिना हम कोई भी वाक्य को किसी प्रकार के सेंटेंस को पूरा नहीं कर सकते हैं। इसके आठ भेद होते हैं, हिंदी में आठ प्रकार के कारक होते हैं। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, अपादान से अलग संबंध काकी के, अधिकरण में पेपर संबोधन हे हो अरे, ये आपको याद रखना है। ये आपके नाम दिए गए, ये इनके चिन्ह सूचक चिन्ह दिए गए हैं, ये आपके अष्टमी तक होते हैं, आठ भेद होते हैं। इनके नाम और सूचक चिन्ह इसी के आधार पर आप पहचान पाएंगे। आगे आपको जरूरत पड़ेगी कई जगह इन चीज़ों की जहां पर आपको पहचानना पड़ सकता है, तो ये चीज़ें आपको आनी चाहिए। संस्कृत में हमने आपको पहले ही बताया छह भेद होते हैं, उसमें आपका संबंध और संबोधन ये दो कारक नहीं माने जाते हैं। हालांकि विभक्तियों में हम लिखते हैं लेकिन ये माने नहीं जाते। अब ये देखिए यहाँ पर आपको संस्कृत में एग्जाम्पल दे दिया गया, पत्र वृक्षाणि पतंती, यानी कि पत्ता वृक्ष से गिरता है, अलग होने के लिए अपादान कारक हमेशा याद रखिएगा, और सबसे ज़्यादा यही पूछ दिया जाता है हमेशा, अलग जब कोई चीज़ एक दूसरे से अलग होती है वहाँ पर आपका अपादान कारक होता है। संबंध संबोधन संस्कृत में होते नहीं। राम ने रावण को मारा, यहाँ आपका क्या हो रहा है, कर्म कारक हो जाएगा। मेज पर बिल्ली बैठी है, अधिकरण कारक हो जाएगा। मोहन गाँव से चला गया, अपादान, गाँव से चला गया यानी कि गाँव से अलग हो गया तो वहाँ भी अपादान हो गया। मोहन बस से चला गया, बस से बस साथ में जा रही है, यानी कि वहां पर आपका करण कारक हो गया। अब अलंकार की ओर बढ़ते हैं। अलंकार क्या होते हैं, तो इसका शाब्दिक अर्थ आभूषण होता है। और आभूषण का मतलब क्या हो गया कि जब हम कोई पद बोलते हैं तो उसके उसमें किस प्रकार से शोभा बढ़ाई जाए, तो ये शोभा जब हम बढ़ाते हैं, उसकी जो आ, कह सकते हैं सुंदरता पद की बढ़ाते हैं, गद्यांश पद्यांश की बढ़ाते हैं, तो वो पद जो होते हैं वो अलंकार कहलाते हैं। अलंकार के माध्यम से पदों की शोभा बढ़ाई जाती है। अलंकार दो प्रकार के, शब्दालंकार और अर्थालंकार, दो प्रकार के अलंकार होते हैं। इसमें आपका सबसे पहला अलंकार आ जाता है अनुप्रास अलंकार, जहाँ पर एक वर्ण की आवृत्ति बार बार हो, वर्ण की आवृत्ति बार बार होती है तो वहाँ पर आपका अनुप्रास अलंकार होता है।
यमक अलंकार में हम लोग पहुंचते हैं तो यहाँ पर एक शब्द बार बार आए परंतु उनके अर्थ अलग अलग हो, यानी कि शब्द भी बार बार आना चाहिए, फिर उनके अर्थ अलग अलग हो, तो हम वहाँ पर यमक अलंकार कर देते हैं। श्लेष अलंकार में एक शब्द से ही अनेक अर्थ निकल रहे हो, यानी कि शब्द एक ही है लेकिन अलग अलग जगह पर अलग अलग अर्थ में प्रयोग किया गया हो, वहां पर आपका श्लेष अलंकार होता है। ऊपर आपने उदाहरण देखा था इसका, रहीमन पानी राखिए, पानी एक बार आया लेकिन अर्थ अलग अलग बार प्रयोग होते हैं। और ऊपर वाले में आपका बिजन डुलाती थी, वो बिजन डुलाती है, इस रूप में हम कह सकते हैं। और इसके बाद अनुप्रास में चारुचंद्र की चंचल किरणें घूम रही हैं जलथल में, इस रूप में आपको चारुचंद्र की चंचल किरणें, यहाँ तक चा वर्ण की आवृत्ति बार बार हुई है, तो ये आपका अनुप्रास के अंतर्गत आ जाएगा। इसके बाद उपमा अलंकार पहुंच चुके हैं, जहां पर दो वस्तुओं की समानता या दो वस्तुओं में कंपैरिजन किया जाता है, सा सी सम सरिस, इस प्रकार के पद आपको देखने को मिलते हैं, वहां आपका उपमा अलंकार होता है। उत्प्रेक्षा अलंकार उपमेय में उपमान की संभावना व्यक्त कर दी जाए, वहां आपका उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाता। संदेह अलंकार जहां पर किसी कार्य के होने में संदेह व्यक्त कर दिया गया, यानी कि उसमें पूरी प्रकार से पूरी तरीके से हमें कॉन्फिडेंस ना हो कि हाँ ये काम हो जाएगा, वहां आपका संदेह अलंकार होता है। इसके बाद भ्रांतिमान, किसी कार्य को करने में भ्रम उत्पन्न हो जाए, संदेह और भ्रम दोनों अलग अलग चीजें हैं। संदेह यानी कि हम अंदर से समझ चुके हैं कार्य पूरा नहीं होगा, भ्रम का मतलब हो गया कि हम काम तो कर रहे हैं लेकिन हमें भ्रम हो रहा है कि ये काम सही कर रहे हैं या फिर दूसरा काम सही है, तो ये आपका भ्रांतिमान है। अतिशयोक्ति जहां पर किसी चीज को बहुत बढ़ा चढ़ाकर कह देते हैं वो आपका अतिशयोक्ति होता है। और रूपक, ये सबसे ज्यादा यही पूछा जाता है, सबसे इजी भी यही होता है कि जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप हो, यानी कि जहां पर किसी चीज को दूसरी चीज का रूप दे दिया जाए सीधे, वहां आपका रूपक अलंकार होता है, याद कर लीजिएगा। ये देखिए अब यहां पर आप लोग समझ सकते हैं, चारुचंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जलथल में, यहाँ आपका चा वर्ण बार बार आया है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर अनुप्रास हो गया। सजना है मुझे सजना के लिए आपका यमक अलंकार हो गया। एक का मतलब सजने का मतलब तैयार होना, दूसरे का मतलब होता है अपने पति के लिए, प्रेमी के लिए तैयार होना। ये दो बार आया, दोनों बार अर्थ अलग अलग हैं। श्लेष में आपको बताया था कि एक ही बार आया, रहीमन पानी राखिए वाला उदाहरण इसी का है। उपमा में आपका सी सा सम इस प्रकार के शब्द आते हैं, जैसे मुख चंद्र सा, तो चंद्रमा के समानता की गई कि चंद्रमा के समान मुख है। इसमें उत्प्रेक्षा में मनु मानव जनु जानो पद आते हैं, मुख मानो चंद्र है, तो इसमें मान लिया जाता है, संभावना व्यक्त कर दी जाती है कि हाँ मुख कैसा चंद्रमा की जैसा है। संदेह में है कि या फिर या आता है, संदेह केवल देख कर होता है, ठीक है। सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है कि नारी ही की सारी है कि सारी ही की नारी है, तो हमने क्या बता है कि या फिर या आता है कि आ रहा है, दोनों जगह देखिए है कि आ रहा है, तो ये आपका क्या हो गया, संदेह अलंकार के अंतर्गत आ गया। इसके बाद भ्रांतिमान करके भ्रांति कार्य करने पर उत्पन्न होता है, यानी कि भ्रम करके यहाँ पर पद आएगा। क्या दिया गया, बिल बिचारी कर नाग सूण में घुसने लगा विषैला सांप, ताकिर ईख विषधर को उठा लिया झट गज ने आप। तो करके आ रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं ताकि आ रहा है, इस प्रकार के पद से क्या पता लग रहा है कि भ्रांति हो रही उसके ना, ना जो कह सकते हैं बिल विचारी कर जो सांप है बिल समझकर सूंड में अपना जो सांप है वो घुसा जा रहा है, ये यहाँ पर बताया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले अतिशयोक्ति पर। तो वहाँ पर क्या करते हैं, बढ़ा चढ़ा कर बताया गया कि हनुमान जी की पूंछ में लगना पाई आग, सारी लंका जल गई, गए निशाचर भाग, यानी कि उनकी पूंछ में आग भी नहीं लगी और पूरी लंका जलकर राख हो गई। तो ये आपका किस में आ जाएगा, अतिशयोक्ति के अंतर्गत आ जाता है। अगला आपका रूपक, रूपक का वर्णन कहाँ है, चरण कमल वंदो हरिराई, चरण कमल, चरणों को कमल का रूप दे दिया गया है, तो यह रूप जहां पर दे दिया जाए वो रूपक अलंकार होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रत्येक चीज को देखते रहिए। संज्ञा के भेद, संज्ञा के भेद आपके आगे जातिवाचक, समूहवाचक, व्यक्तिवाचक, पदार्थवाचक, भाववाचक, पांच प्रकार की होती है हिंदी में। जाति, यहाँ पर एक पूरी जाति का वर्णन किया गया और किसी विशेष नाम को ना लेकर के हम सीधे मान लीजिए आम ले लिया हमने, आम की अलग अलग प्रजातियां होती हैं, हमने सीधे आम को ले लिया तो ये आपका जातिवाचक है। देश अलग अलग होते, हमने देश बोल दिया तो ये जातिवाचक है। व्यक्ति विशेष संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, किसी एक का नाम ले ले, जैसे हमने क्या कह दिया भारत कैसा एक देश है, अपना देश है, तो ये आपका किस में आ गया, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में आ गया। हमने आम की कोई प्रजाति का नाम ले दिया तो वो आपका क्या आ गया, वो व्यक्तिवाचक में आ गया। समूहवाचक क्या हो जाएगा, जहां पूरे समूह की बात की गई हो, जैसे आपका क्लास हो गया, गुच्छा हो गया, भीड़ हो गई, आपका समूहवाचक में आ जाएगा। इसके बाद पदार्थ, जहां पर धातुओं का वर्णन किया गया हो, जहां आपके पदार्थों का, मटेरियल्स का वर्णन किया गया वो आपका पदार्थवाचक। और भाववाचक, जहां किसी प्रकार के भाव का वर्णन किया गया हो, बचपन, बुढ़ापा, भारतीय, ये सब क्या है, ये आपके भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाते हैं। उम्मीद करते हैं कम समय में सभी चीजें आपको अच्छे से क्लियर हो रही होंगी। पहुंच चुके हैं सर्वनाम पर। सर्वनाम क्या होता है, संज्ञा क्या जो सहयोग करते हैं, संज्ञा के साथ बोले जाते हैं, संज्ञा के स्थान पर बोले जाते हैं, उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम छह प्रकार का होता है। पुरुषवाचक में मैं, तुम, आप आ जाते हैं। निश्चयवाचक में यह, वह आ जाता है। अनिश्चयवाचक में कोई, कुछ आ जाता। प्रश्नवाचक में आपका वह, वो और आपको प्रश्नवाचक का चिन्ह लगा हुआ मिलता है। इसके बाद आपका संबंधवाचक में जो, सो, जैसा, वैसा आ जाता है। इसका निजवाचक में स्वयं, अपने आप, इस प्रकार के स्वयं की बात की गई, निज की बात की गई हो, तो ये आपके छह प्रकार का सर्वनाम होता है। नाम जरूर याद कर लीजिएगा, पेपर में एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है कि ये किस प्रकार का सर्वनाम है। मोस्टली आपका निजवाचक या निश्चयवाचक में से पूछे जाने के सबसे ज्यादा चांसेस रहते हैं। अब हम लोग पहुंच चुके हैं क्रिया पर। तो दोस्तों क्रिया क्या होती है, क्रिया के तीन भेद होते हैं। कितने होते हैं? तीन भेद होते हैं, अकर्मक, सकर्मक, द्विकर्मक। अकर्मक, अकर्मक यानी कि वहां पर कर्म नहीं है, वहां कोई कर्म के बिना काम हो रहा है। सकर्मक कर्म के साथ, द्विकर्मक यानी कि यहाँ पर आपका दो प्रकार के ऑब्जेक्ट होंगे, काम दो दो प्रकार के कर्मों से ऑब्जेक्ट हो रहा होगा, उसे द्विकर्मक कहते हैं। विशेषण प्रविशेषण क्या होते हैं? तो दोस्तों विशेषण वे होते हैं जो किसी पद की विशेषता बताते हैं, किसी संज्ञा पद की विशेषता, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले पदों को क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। प्रविशेषण जो विशेषण की भी विशेषता बताए, प्रविशेषण काफी इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पर। तो जो विशेषण की भी विशेषता बताए, तेज दौड़ रहा है, तेज क्या हो गया? विशेषण हो गया। और जब वो क्या कह दिया गया कि बहुत तेज दौड़ रहा है, तो बहुत जो हो गया वो तेज की विशेषता बताई गई, यानी कि वो आपका प्रविशेषण हो जाता है। ये आपका विशेषण की विशेषता बताने वाले पद होते हैं। इसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्रिया विशेषण जो क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। विशेषण आपके चार प्रकार के होते हैं, सार्वनामिक, गुणवाचक, संख्यावाचक और परिमाण बोधक। तो इसमें आपका सार्वनामिक नीचे यहाँ पर बता रहे हैं, यह यानी कि कोई ऐसी चीज़ की बात कर दें जहाँ पर आपका सर्वनाम की तरीके तो प्रयोग किया गया, लेकिन वो क्या कर रहा है, वो आपकी संज्ञा की विशेषता में प्रयोग हो रहा है, तो वो आपका सार्वनामिक विशेषण में आ जाता है। गुणवाचक में किसी गुण की बात की गई हो, कोई भी चीज़ हो सकती है, गुणवाचक में आ जाती है। संख्यावाचक जहाँ पर आपकी गिन सकते हो वो आपकी संख्यावाचक। परिमाण बोधक जहां पर हम चीज़ों को नाप तोल वाली चीज़ें, जहां क्वांटिटी की बात की गई, वो परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। सभी के उदाहरण यहाँ पर दिए गए हैं, देख लीजिए जल्दी से। आपको दिया गया, आपको यह घर मेरा है, तो यह घर जो आ गया ये आपका सार्वनामिक विशेषण हो गया। पांच आपका संख्यावाचक, निश्चित संख्यावाचक होती है, अनिश्चित संख्यावाचक। तो जब गिन सकते हैं तो वो निश्चित संख्यावाचक हो गई, जब ना गिन पाए तो वो अनिश्चित संख्यावाचक हो गई, यानी कि उसमें कंफ्यूजन है, कई लोग हैं, कुछ लोग हैं, ये आपका अनिश्चित संख्यावाचक के अंतर्गत आ जाता है। उपसर्ग की बात करेंगे दोस्तों, तो उपसर्ग जो वे पद होते हैं जो किसी शब्द के, के पहले लगा दिए जाते हैं और उसका अर्थ परिवर्तित कर, कर देते हैं, वो आपके उपसर्ग कहलाते हैं। प्रत्यय शब्द के अंत में जोड़े जाते हैं। तो यहाँ पर हम लोग संस्कृत में उपसर्गों की संख्या पता है 22 होती है, हिंदी में 13 होती है और आपके उर्दू में 19 उपसर्ग होते हैं। कृत, हिंदी में कृत प्रत्ययों की संख्या कितनी? 42 होती है। और हिंदी में कृदंत प्रत्यय क्रिया शब्दों के साथ जोड़े जाते हैं। कृदंत और कृत, कृत की संख्या 42 है, कृदंत आपके क्रिया शब्दों के साथ जोड़े जाते हैं। लेखक में अक प्रत्यय लगा हुआ है, देख लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। मेन आपको यहाँ हिंदी की बात कर रहे हैं तो हिंदी के मूल रूप से हिंदी के जो उपसर्ग हैं उनकी संख्या 13 है, उर्दू फारसी के उपसर्गों की संख्या 19 है और संस्कृत के उपसर्गों की संख्या 42 है। इसमें अब चलिए आगे बढ़ते हैं तो देख सकते हैं हम लोग इसमें क्या लगा है, इस प्रकार के शब्दों में प्रत्यय क्या लगा, गर प्रत्यय लगा हुआ है। किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है? दिखावा, चढ़ावा, बुलावा और लावा, लावा में प्रत्यय नहीं लगा हुआ है। ये चीज यहाँ पर आपको क्लियर हो गई होगी। निर्वासित में प्रत्यय आपको बताना है, तो दोस्तों निर्वासित में आपका इत प्रत्यय लगा हुआ है। व्यवस्था में पूर्व कौन सा उपसर्ग लगा दें कि उसका अपोजिट बन जाए, विपरीत बन जाए, तो व्यवस्था को अव्यवस्था कर देंगे, आ उपसर्ग लगा देंगे तो वो उसका विपरीत शब्द बन जाएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। वाक्य भेद, तो दोस्तों वाक्य दो अंगों से, वाक्य के दो अंग होता है जिनसे मिलकर बना होता है, एक आपका उद्देश्य होता है, एक आपका विधेय होता है। जो मूल रूप से जो अपनी बात कह रहा होता है, जिसके बारे में बात कही जा रही होती है वो आपका उद्देश्य होता है, और जो बात कही जा रही, जो कर्म किया जा रहा है वो आपका विधेय के अंतर्गत आ जाता है। ये देख लीजिए आपके सामने उदाहरण दिए गए हैं और इनमें आप लोग उद्देश्य विधेय को समझ सकते हैं। अगला पॉइंट आपका दिया गया है, वाक्य का निर्धारण दो रूप में करते हैं, रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर। तो पहले रचना के आधार पर देख सकते हैं। सरल वाक्य यानी कि सीधे से आपको एक वाक्य दे दिया गया है, उसमें किसी भी प्रकार के कोई वाक्य नहीं जोड़ा, ना ही कोई चीज अन्य चीज जोड़ी गई है, वो आपका सरल वाक्य के अंतर्गत आ जाता है। इसके बाद पहुंचते हैं मिश्र वाक्य में। ये आपका की, तो, जो या फिर जैसे तैसे, इनसे दो वाक्यों को जब हम लोग जोड़ते हैं तो वो मिश्र वाक्य कहलाते हैं। ये आप लोगों को बहुत अच्छी ट्रिक दे रहे हैं, आप लोग आसानी से समझ सकते हैं इन चीजों को। इसका संयुक्त वाक्य आपका क्या, इसलिए, क्योंकि, परंतु और इनसे मिलकर बनता है तो आपका संयुक्त वाक्य कहलाता है। राम खाता ये आपका सीधे सीधे सरल वाक्य हो गया। शेर को देखकर शेरनी भाग गई, ये आपका सरल वाक्य हो गई। इसके बाद पहुंचे, कर लगा है, हमने आपको क्या बताया था, कर लगे तो आपका सरल वाक्य में आ गया। मैं पहुंचा ही था कि वह चला गया, की लगा हुआ है यानी कि मिश्र वाक्य में आ गया। ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, आपका क्या आ गया, संयुक्त वाक्य के अंतर्गत आ गया। मोहन और सोहन भाई है, ये सरल वाक्य, और लगने से वाक्य नहीं परिवर्तित होता है, ये दोनों ही आपके उद्देश्य के अंतर्गत आ जाते हैं और ये आपके सरल वाक्य में आ जाएगा। मैं परीक्षा ना दे सका क्योंकि मैं बीमार था, क्योंकि किसमें बताया था, संयुक्त वाक्य में बताया था। एक नंबर हंड्रेड परसेंट यहाँ से पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट। ये छोटी सी ट्रिक है, याद कर लीजिएगा। आपको इस रिवीजन क्लास की पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। हमने आपको अभी तक जो रिवीजन क्लासेस दी हैं उसमें आपकी ईवीएस की, बाल विकास की पीडीएफ वहां पर अपलोड कर दी है। बाकी पीडीएफ आज शाम तक अपलोड कर दी जाएंगी। जैसी करनी वैसी भरनी, जैसा वैसा आ जाए तो मिश्र वाक्य के अंतर्गत आ जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर दिया गया अर्थ के आधार पर जो वाक्य होता है वो आठ प्रकार का होता है। कैसा, विधानवाचक होता है, निषेधवाचक, प्रश्नवाचक, इच्छावाचक, आज्ञावाचक, संकेतवाचक, संदेहवाचक और विस्मयवाचक। यहाँ पर आप सभी के सामने उनकी ट्रिक भी दी गई। विधानवाचक जो सीधा सीधा हमारा वाक्य होता है, सा-, साधारण सेंटेंस जो होता है वो आ जाता है। निषेध में आपका जो मना करने वाले निगेटिव सेंटेंस जो होते हैं, ना, मत, नहीं, इस प्रकार के, वो निषेध में। प्रश्नवाचक में सीधे जहां क्वेश्चन पूछा गया हो, क्वेश्चन मार्क लगा हुआ हो। इच्छावाचक में अपनी कामना, इच्छा या भगवान से निवेदन किया जाता है। इसके बाद आज्ञावाचक किसी को ऑर्डर दिया जाता है, आदेश दिया जाता है। संकेतवाचक संकेत करके जो जैसा वो इस प्रकार के वाक्यों से शब्दों को जोड़कर बनाते हैं। संदेह जहां पर शायद लगा हो, जहां पर आपको किसी प्रकार की कोई दुविधा हो, वो संदेहवाचक हो जाता है। विस्मय बाधक यानी वाचक यानी कि वो आपका जहां पर एक्सक्लेमेटरी साइन लगा हो और आपके हे हो इस प्रकार के पदों को साथ में जोड़ा गया हो, वो आपका विस्मयवाचक सेंटेंस के अंतर्गत आ जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
समास क्या होता है? समास का शाब्दिक अर्थ संक्षेप होता है। समास का अनिवार्य तत्व जो होता है विग्रह होता है। क्या होता है? विग्रह होता है। समास छह प्रकार के होते हैं। इसमें आपका नंज तत्पुरुष आपको याद रखना क्या होता है, इसमें नहीं के रूप में हम लोग प्रयोग करते हैं। अस्वस्थ हो गया, अनर्थ हो गया, असामाजिक, आ लगा हुआ मिलेगा, ये आपका नंज तत्पुरुष के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। तत्पुरुष का ही एक रूप होता है। चलिए आगे से हम लोग समझते हैं। तो यहाँ पर आपका जब विशेषता बताई जाती है तो वहाँ पर आपका कौन सा होता है, सीधे हमने आपको कल गिनती, चलिए वो बाद में बताएंगे, विशेषता गिनती देख लेते हैं। गिनती जहां पर आए वहां आपका द्वंद्व समास होता है, जरूर याद रखिएगा। हैदराबाद शहर का नाम आ गया, तत्पुरुष समास हो गया। तिरंगा में तीन रंग है, समूह है, और ये आपका द्विग समास के अंतर्गत आ गया। इक्यावन सम सम समसामयिक पद नहीं है, तो यानी कि आपका कैसा जो समासिक पद नहीं, समास का पद नहीं है, इक्यावन फिफ्टी वन। बाकी ये संख्याएं आपके सामने दी गई हैं। कल हमने आपको बताई थी त्रयोदश तेरह है, वो उसमें भी आपका द्वंद्व समास बताया था, याद कर लीजिएगा। असुरासुर, असुर असुरासुर आपका क्या अव्ययभाव हो गया, अधमरा कर्मधारय हो गया, युधिष्ठिर, ये सब आपके बहुब्रीहि हो गए, जहाँ पर विशेष अर्थ निकल रहा हो, ये सब आपके कैसे हो जाते हैं बहुब्रीहि, यानी कि जहाँ पर आपको दिख रहा हो स, किसी पर्यायवाची पद का प्रयोग किया गया है, मोस्टली वो आपका बहुब्रीहि समास में आता है, क्योंकि उसका एक विशेष अर्थ निकल कर आता है, वो पद विशेष होता है। चलिए देखते हैं संधि विच्छेद। संधि विच्छेद जो आपके तीन प्रकार के होते हैं, स्वर, व्यंजन और विसर्ग संधि। स्वर संधि के आपको प्रकार देख लेते हैं, और जो लोग कल कह रहे थे इसकी ये नहीं ये संधि होगी, तो वो लोग यहाँ से क्लियर कर लीजिएगा। आपको बिल्कुल सटीक क्वेश्चन संस्कृत के कल दिए थे, काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन हो रहा था, इससे और अच्छे लेवल का ही पेपर आएगा ये मान के चलिए। तो ये मत देखिए सही गलत, आपको खुद से समझना है और अच्छे से पेपर को सॉल्व करना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पांच प्रकार की आपकी होती है। संस्कृत में दो प्रकार और बढ़ जाते हैं, पररूप पूर्व रूप, वहाँ पर उससे क्वेश्चन आता है। यहाँ पर आपको सीधे सीधे दीर्घ संधि में आ ई की मात्रा लगी हुई मिलती है, ऊ की मात्रा लगी हुई मिलती है। गुण संधि में हमने आपको बताया था ए की मात्रा या रिर वाला अर, अर वाला ऋषि आगे लग जाता है। वृद्धि में आपको अ की मात्रा लगी हुई मिलती है, मोस्टली ओ की मिलती है, ओ की मिलती है। इसका यण संधि में आपका जो पद होता है उसमें रा या वा इस रूप में इनको जोड़ दिया जाता है। अयादि में आपका पूरा पद परिवर्तित हो जाता है, उसमें पो प्लस अन पवन या वा इस रूप में हम लोग अय आय अव आव इस रूप में परिवर्तित कर देते हैं। इनके उदाहरण की हम अलग से क्लास दे चुके हैं, जो उदाहरण संस्कृत में होते हैं सेम वही उदाहरण आपको हिंदी में भी याद रखने। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, वहां पर जाकर के उन पदों को जरूर देख लीजिएगा। लगभग 120 पद आपको उदाहरण दिए गए हैं सभी स्वर संधि के अंतर्गत आने वाले, तो जरूर आप लोग वहां पर जाकर के उनको देख लीजिएगा ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो सके। अब कुछ आपके सामने दे दिए गए। पवन में देखिए अयादि संधि हो गई, कितना सरल दिख रहा है पवन, लेकिन फिर भी पो प्लस अन मिलकर के पवन बनता है, अयादि संधि हो गई।
स्वच्छ में आपकी यण संधि हो गई, मुनीश्वर में दीर्घ संधि हो गई, महोदय में आपकी ओ की मात्रा आ रही, ए ओ की मात्रा है तो गुण संधि है, अ और औ की मात्रा है तो वहां पर आपकी वृद्धि संधि होती है। एक एक आ गया, देखो अ की मात्रा आ रही है एक प्लस एक, तो यहाँ पर वृद्धि संधि होगी। मात्राज्ञा यहाँ पर आपकी यण संधि हो गई, ऐसे आप लोग समझ सकते हैं, ये देख लीजिएगा। तरीके दिए गए हैं, सिर्फ आपको यही याद रखना कौन सा पद यहाँ पर बन रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपको और देखने को मिलेंगे। व्यंजन संधि, व्यंजन संधि मोस्टली आपकी संस्कृत में ज़्यादा पूछी जाती है क्योंकि वहाँ पर आपके कई अलग-अलग प्रकार के पद देखने को मिलते हैं। आज शाम को संस्कृत में आपका प्रत्यय और संधि के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दे देंगे ताकि आपका वो टॉपिक भी अच्छे से क्लियर हो जाए और आप लोग अच्छे से अच्छे अंक लेकर के आ सकें। उम्मीद करते हैं अभी तक जितना कुछ पढ़ाया आपको अच्छे से दिमाग में घुस गया होगा, सब कुछ तैयार होगा। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट करना मत भूलिएगा और पूछते रहिएगा। तो चलिए यहाँ पर व्यंजन संधि में आपका क्या सम प्लस गम संगम हो गया। ये ऐसे पद आपको संस्कृत में जरूर देखने को मिलेंगे, एक दो क्वेश्चन कभी-कभी हिंदी में भी आ जाते हैं। आज संविधान दिवस है, 26 नवंबर है, संविधान दिवस है। आप सभी लोगों को पता होगा हमारा संविधान जो था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बन करके तैयार हो गया था। इस वजह से हम 26 नवंबर को क्या मनाते हैं, संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं। सभी लोगों को उसकी शुभकामनाएं याद कर लीजिएगा, ये भी एक आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। संविधान सम प्लस विधान, ये आपका इसका संधि विच्छेद होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जो महत्वपूर्ण चीज़ें कम समय में आप लोग समझ सकते हैं वही चीज़ आपको बताते चल रहे हैं, बाकी आप लोग ज़्यादा अंदर मत जाइए। दिक प्लस गज दिग्गज हो गया, का है गा में परिवर्तित हो जाता है, दिक प्लस अंबर दिगंबर हो गया। इस प्रकार से आपके पद बन सकते हैं, ये पूछे जा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। शब्दों के बीच में स्वर की मात्रा है तो वहाँ स्वर नहीं है। उत प्लस लेख उल्लेख हो गया, ता है ला में परिवर्तित हो गया, अप प्लस धी अवधि हो गया आपका, सत प्लस भावना सद्भावना हो गया। इस रूप में इनको लिखे लिखते हैं। आखिरी में जब सा आए तो वो शा में परिवर्तित हो जाता है। वी प्लस सम विषम हो गया, वी प्लस साध विषाद हो गया, सु प्लस समा सुषमा हो गया। इस रूप में इनको लिखते हैं। तद त, जब सेम पद आए और अंत में हा आ जाए तो हा किसमें धा में परिवर्तित हो जाता। तत् प्लस हित तद्धित, उत प्लस धार आहार उद्धार, उत प्लस हत उद्धत, इस रूप में इनको याद करना। पहुंचते हैं विसर्ग संधि में। विसर्ग संधि में इस रूप में हम लोग सिर्फ उदाहरण देखेंगे, बाकी अंदर अभी जाने का टाइम नहीं है। निराहार निर प्लस आहार, निह प्लस आहार, दुरास दुरासा दुह प्लस आशा, रा मुख्य रूप से जहां आपको देखने को मिलता है बीच में वहां विसर्ग लग जाती है उसके स्थान पर। निर प्लस बल निह प्लस बल, निर्जन निह प्लस जन, आशीर्वाद आशीष प्लस वाद, इस रूप में इनको लिख दिया जाता है। दु प्लस उपयोग दुरुपयोग बन गया, बहिर्मुखी वही प्लस मुख बहिर्मुख बन गया। ये उदाहरण देखते रहिए, प्रत्येक चीज को अच्छे से समझते रहिए। मौलिक लेखन की विधियां ये आपके इसमें ज़्यादा उपयोगी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो जो चीज़ पढ़नी है वो देखते रहिए। संस्कृत के बाद पाली भाषा, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, अपहट और प्राथमिक हिंदी इसके बाद आती है, आपका क्रम है। हिंदी की आदि जननी भाषा कौन सी होती है? संस्कृत होती है। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, यहाँ से भी एक क्वेश्चन आपका बन जाता है कभी-कभी, तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं जिसे जीता ना जा सके उसे क्या कहते हैं? अजेय कहते हैं। जो कुछ ना जानता हो उसे अज्ञ कहते हैं। जिसके समान कोई दूसरा ना हो उसे अद्वितीय कहते हैं। जिसके पास कुछ ना हो उसे अकिंचन, बहुत महत्वपूर्ण है अकिंचन। जिसकी बाहें घुटनों तक पहुंचती हों उसे अजान बाहु कहा जाता है। पर्वत के पास की भूमि उपत्यका कहते हैं, उपत्यका काफी महत्वपूर्ण है। सूर्योदय से पहले का समय उषा काल कहलाता है। जो पहले कभी ना हुआ उसे अभूतपूर्व कहते हैं। जिसके आर पार देखा जा सके उसे पारदर्शी कहते हैं। जो आंखों के सामने ना हो उसे परोक्ष कहते हैं। जो सामने हो उसे प्रत्यक्ष, जो आप सामने ना हो उसे परोक्ष कहते हैं। दोनों एक दूसरे के विपरीत शब्द होते हैं। पेट की आग को जठराग्नि कहते हैं, ये भी महत्वपूर्ण है। समुद्र में लगने वाली आग को वड़वा वड़वानल कहते हैं। जंगल में लगने वाली आग को दावाग्नि कहते हैं। जो गणना योग्य ना हो उसे असंख्य कहते हैं। बचपन और जवानी के बीच की अवस्था को वयासंधि कहते हैं, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। वयासंधि। जो मापा ना जा सके उसे अपरिमेय कहते हैं। जो फेंक कर चलाए जाने वाला हथियार हो उसे अस्त्र कहते हैं और जो हाथ में पकड़कर उसे शस्त्र कहते हैं। गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी अंतर्वसीय होता है। महल का भीतरी भाग अंतःपुर कहलाता है। धरती व आकाश के बीच का स्थान अंतरिक्ष कहलाता है। वह स्त्री जिसका पति प्रदेश से लौटा उसे आपरगत अगत पतिका कहते हैं, आगत पथिका। जिसकी उपमा दी जाए उसे उपमेय कहते हैं। याद कर लीजिएगा, इस आपके सामने कुछ विलोम शब्द दिए गए हैं, ये भी आपको एक अंक दिलाकर जाएंगे। चिरंतन का नस्वर होता है, बीच बीच के मैं आपको बताए दे रहा, बाकी आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के तैयार कर लीजिएगा। समय की कमी है तो देखते रहिए और प्रत्येक चीज़ को समझते रहिए। खगोल का भूगोल होता, सुसुप्त का जागरिक होता है, मूक का बाचाल होता है, भौतिक का अध्यात्म, कृतज्ञ का कृतज्ञ होता है। घा बन जाएगा यहाँ पर दोस्तों। नित्य का स्तुत्य होता है, मुख का प्रश्न होता है, गौरव का लाघव होता है, अधम का उत्तम होता है, अध अथ का इति होता है, अभिज्ञ का अनभिज्ञ होता है, विज्ञ भी इसको बोलते हैं। प्राचीन का अर्वाचीन, ऐहिक का परलौकिक होता है, क्षणिक का शाश्वत, आविर्भाव का तिरोभाव होता है, तिमिर का आलोक होता है। ऐसे आप लोग समझ सकते हैं। इसके बाद पहुंचते हैं हम लोग पर्यायवाची पदों पर, तो यहाँ पर आपका एक अंक पक्का हो जाएगा। आपके सामने दिए गए हैं, इनको आप लोग याद करते रहिए, स्क्रीनशॉट लेते रहिए। आज की हमारी क्लास यहाँ पर कंप्लीट होती है हिंदी रिवीजन की। उम्मीद करते हैं ये आप लोगों को बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गई होगी। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, क्लासेस से जुड़ते रहिए। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।